भाई साहब, हिंदी फिल्म जगत के जो फिल्म मेकर्स हैं, कई बार अपनी फिल्म को तरक्की पर ले जाने के लिए, उसको ऊंचाइयों तक ले जाने के लिए, उसका मसाला बढ़ाने के लिए उसमें कुछ भी ऐड कर देते हैं। कई बार वो इतिहास से खिलवाड़ कर जाते हैं जो उन्हें महंगा पड़ जाता है। आप देख रहे हैं Watch Now, मैं आपके साथ में हूँ शिवाय, और ऐसा ही अभी कुछ सीन हमें देखने को मिल रहा है फिल्म पृथ्वीराज के साथ में, जिसके साथ में अभी ऐसा कुछ तो हुआ नहीं है कि वो इतिहास के साथ में उन्होंने कोई खिलवाड़ किया हो, ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला है। लेकिन धमकी ज़रूर मिल गई है फिल्म पृथ्वीराज को कि अगर इतिहास के साथ में कुछ खिलवाड़ आपने किया तो फिर अच्छा नहीं होगा, ना फिल्म के लिए ना फिल्म मेकर्स के लिए, ऐसा एक ट्विटर यूज़र ने लिखा। इसके साथ ही बहुत सारा बवाल मचा हुआ है ट्विटर पर। हर ट्विटर यूज़र ने फिल्म के टीज़र को देखने के बाद में अपने अलग-अलग कमेंट्स दिए, अलग-अलग तरीके के ट्वीट किए। दरअसल ये सिलसिला शुरू हुआ कुछ दिन पहले जब फिल्म यशराज बैनर ने इस फिल्म का टीज़र रिलीज़ किया, पृथ्वीराज का। टीज़र एक मिनट बीस सेकंड का था। यूज़र्स ने टीज़र को देखा और टीज़र देखने के बाद में अपने रिएक्शन देने ट्विटर पर शुरू कर दिया। अक्षय कुमार को जमकर ट्रोल किया गया। एक यूज़र ने लिखा कि अक्षय कुमार साहब, मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, मैं आपकी रेस्पेक्ट करता हूँ, आपकी सारी मूवीज़ देखता हूँ, लेकिन आपने जो वो धर्म वाली बात बोल दी मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। दरअसल इस टीज़र के एंड में एक डायलॉग है जिसमें अक्षय कुमार की आवाज़ में हमें सुनाई पड़ता है कि धर्म के लिए जीऊँगा, धर्म के लिए मरूंगा। ये बात को वो फ़ैन ने लिखा कि ये धर्म वाली बात कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेशंस पैदा करती है, शायद ऐसा होता भी है। इसके बाद एक दूसरे यूज़र ने लिखा कि ये बाला वापस आ गया है बाल के साथ में, ये कोई पृथ्वीराज नहीं है। मतलब जो अक्षय कुमार हैं, अक्षय कुमार ने फिल्म हाउसफुल में बाला वाला कैरेक्टर किया था जिसमें उसके बाल नहीं थे और मूछें थी। ठीक वैसा ही यूज़र ने लिखा कि ये वही बाला वापस आ गया जिसके बाल उगाए हैं, बाकी सारा सब कुछ वैसा ही सेम है जैसा कि बाला का था। तो आप भी एक बार टीज़र देख के बताइएगा कि क्या आपको भी ऐसा ही लगता है। तीसरे यूज़र ने लिखा कि भाई साहब, आपने धर्म को धर्म प्रोनाउंस ना करके धर्म प्रोनाउंस किया है, जो कि गलत है। शायद ये भी बात कहीं ना कहीं सही है। आपको क्या लगता है, आप कमेंट में लिखिएगा। चौथे जो यूज़र हैं जिसने धमकी दे डाली, उसने तो आपको मैं बता ही चुका हूँ कि इतिहास के साथ में कोई भी छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए, वरना नाम तो याद ही है। उसने करनी सेना का नाम लेकर के धमकी दी कि अगर इतिहास के साथ में कुछ भी आपने गड़बड़ किया इस फिल्म में और हमें देखने को मिला आगे जब ट्रेलर रिलीज़ होता है या फिर मूवी आती है, तो फिर अच्छा नहीं होगा। नाम तो याद ही होगा, करनी सेना। यानी कि करनी सेना के जो समर्थक हैं, उसके जो कार्यकर्ता हैं, उनकी तरफ से ये खुला चैलेंज है मूवी मेकर्स के लिए कि इतिहास के साथ में, हिस्ट्री के साथ में कुछ भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। अब आपको बता देते हैं कि इस मूवी की कास्ट क्या है। इस मूवी में अक्षय कुमार आपको लीड रोल में नजर आएंगे, जो कि Prithviraj chauhan का किरदार निभा रहे हैं। पृथ्वीराज रासो के ऊपर ये मूवी बन रही है और इनके साथ में चंद्र बरदाई, उनके जो बचपन के दोस्त थे, वो भी होंगे। इस मूवी में आपको जो अक्षय कुमार यानी Prithviraj chauhan की जो वाइफ संयोगिता थी, उनके कैरेक्टर में नज़र आएंगी मानुषी चिल्लर। मानुषी चिल्लर जो थी वो इंडिया की 2017 की मिस वर्ल्ड रह चुकी हैं इंडिया से, तो वो इस मूवी से डेब्यू कर रही हैं बॉलीवुड में। तो देखने वाला होगा कि मानुषी छिल्लर कैसा परफॉर्म करती हैं, कैसी एक्टिंग करती हैं और इसी मूवी से उनकी करियर के बहुत सारे आयाम उनके तय हो जाएंगे। पता चल जाएगा कि उनका फ्यूचर कैसा होने वाला है बॉलीवुड में, उनको भी नोटिस किया जाएगा। इसके बाद में जो और बातें मैं बताऊं आपको कैरेक्टर्स के बारे में, तो बहुत सारे ऐसे दिग्गज कलाकार इस मूवी में आपको देखने वाले हैं जिन्हें आप बिल्कुल मिस नहीं करना चाहेंगे, जैसे कि आशुतोष राणा, सोनू सूद, साथ में संजय दत्त। मतलब ये सारे ऐसे कैरेक्टर्स हैं जिन्हें आप कभी स्किप नहीं कर सकते, सिंगली स्किप नहीं कर सकते, तो एक साथ तो ज़रूर देखना चाहेंगे। तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव पॉइंट है इस मूवी के लिए। और साथ में आपको बता दें कि इस मूवी की जो रिलीज़ डेट थी वो पहले दिवाली 2020 की थी, लेकिन बिकॉज ऑफ पेंडेमिक इसे आगे बढ़ा दिया गया था और अब फाइनली ये मूवी 21 जनवरी 2022 को पर्दे पर रिलीज़ होने की डेट रखी गई है। आपको फिल्म का टीज़र एक बार मेरे ख्याल से ज़रूर देखना चाहिए और उसके बाद मुझे कमेंट करके इस वीडियो में बताना चाहिए कि ये जो पॉइंट्स ट्विटर यूज़र्स ने रखे हैं कि बाला वापस आ गया है बाल के साथ में, या फिर जो धर्म को धर्म प्रोनाउंस किया है वो, और साथ में जो वो जो धर्म वाली बात है वो कितनी सही है, मतलब ये सारी चीज़ों को लेकर के आपका क्या नज़रिया है ज़रूर आप कमेंट करके बताइए। साथ ही बॉलीवुड की दुनिया से, मूवी से जुड़ी और अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।